नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं ट्वेल्थ क्लास के अंदर, कक्षा बारहवीं है ये, biology जीव विज्ञान की क्लास चल रही है। जीव विज्ञान के अंदर हमारे पास में जो अध्याय था वो अध्याय एक है और उसमें हमारे पास में जो प्रकरण है, जो टॉपिक चल रहा है, और टॉपिक हमारे पास में आएगा कृत्रिम कृत्रिम अलैंगिक जनन, अलैंगिक अलैंगिक जनन। देखिए हम पढ़ जो रहे हैं वो लैंगिक जनन हमें पढ़ना है। इसके बाद में अलैंगिक जनन में हमने दो प्रकार के, एक तो प्राकृतिक और एक हमने पढ़ा था कृत्रिम। तो कृत्रिम लैंगिक जनन आज हमको पूर्णतः से इस प्रकरण के अंदर पढ़ना है। आज का पूरा टॉपिक इसी पे आधारित होगा और इस टॉपिक में, इस एग्जाम में जो हमारा ये वीडियो है या ये क्लास जो है, इस क्लास में और भी टॉपिक हम यहाँ पर ही क्लियर करेंगे। तो पहला टॉपिक आज क्या होगा हमारा पास में, कृत्रिम लैंगिक जनन। देखिए कृत्रिम लैंगिक जनन कहते किसको है, है ना, समझने की कोशिश करते हैं। कृत्रिम का मतलब क्या हो गया? कृत्रिम का मतलब हो गया व्यावसायिक, व्यावसायिक रूप से, रूप से जनन। देखिए मनुष्य एक व्यावसायिक प्राणी है या सामाजिक प्राणी है, यूँ कहूँगा। सामाजिक होने का मतलब क्या हो गया, वो समाज के हित के लिए कोई ना कोई कार्य करता है। तो अगर अलैंगिक जनन कहीं पर हो रहा है लेकिन उस अलैंगिक जनन से उसको इतना फ़ायदा नहीं हो रहा है, ऐसी स्थिति में मनुष्य क्या करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा करना चाहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा करने के लिए वो कोई ना कोई कृत्रिम विधि का उपयोग करेगा। तो यहाँ पर भी क्या हो गया, व्यवसायीकरण हो गया। इस विधि में क्या किया उन्होंने, व्यवसायीकरण किया। इसीलिए हम शब्द क्या यूज कर रहे हैं यहाँ पर, कृत्रिम कर रहे हैं। व्यवसायीकरण मतलब क्या हो गया, जहाँ पर पहले एक फल मिल रहा था अब वहाँ पर हमको और भी ज़्यादा फल मिलने की संभावना होगी। एक तो इंसान अपने खुद के लिए फल लगाता है या पेड़ पौधे लगाता है, एक क्या होगा, व्यावसायिक स्तर पर लगाएगा। व्यावसायिक स्तर पर क्या हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा उसका प्रचलन होगा। तो देखिए ये तो हो गया हमारे पास में कृत्रिम की बात जो हम थी वो हमने कर ली। कृत्रिम के बाद में कौन-कौन सी विधियां हैं, सबसे पहले हमारे पास में आती है कटिंग। देखिए कटिंग करने का मतलब क्या हो गया, किसी भी चीज़ को कट करके उसको वापस रोपना है या उसका रोपण करना है। पहली विधि आएगी अपने पास में कटिंग। हमारे पास में दूसरी विधि कौन सी आती है, तो सेकंड विधि जो हमारे पास में आती है वो आती है दाब विधि। कौन सी विधि आती है, दाब विधि, दाब विधि आती है। और तीसरी विधि हमारे पास में आती है रोपण विधि। तीसरी विधि कौन सी आती है हमारे पास में, रोपण, रोपण विधि। देखिए तीन प्रकार की विधियां हैं, समझने की कोशिश कीजिए। पहली कटिंग है, दूसरी दाब विधि है, तीसरी हमारे पास में कौन सी आएगी, रोपण विधि है। सबसे पहले कटिंग विधि का मतलब क्या हो गया, कोई भी प्लांट है जिसमें पर्व और पर्व संधियां हो, जिसमें क्या हो, पर्व, पर्व और पर्व संधि हो, पर्व संधि हो, समझना। ये ट्वेल्थ के साथ साथ में कंपटीशन एग्जाम जो दे रहे हैं या लेब असिस्टेंट है उनके लिए भी बड़ा ही महत्वपूर्ण होगा।
पर्व और पर्व संधि जो होती हैं वो वहाँ पर काफ़ी उस टुकड़े को काट करके उसको क्या कर देंगे, ये ज़मीन के अंदर लगा देते हैं। ऐसा करने से क्या होगा, ऐसा करने से क्या होगा, एक नए प्लांट की क्या हो जाएगी, उत्पत्ति हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल इसमें भी दो विधियाँ आती है, इसमें भी दो प्रकार आते हैं, तो मैं इसको क्लियर कर ही देता हूँ। कटिंग को पर्व और पर्व संधि समझ में आ गई है ना, नोड और इंटरनोड जहाँ होती है उसे पर्व और पर्व संधि कहते हैं, है ना। आपने देखा होगा गन्ना जो है उसमें पर्व संधि पाई जाती है। कटिंग का मतलब आपको समझ में आ गया। तो इसके दो स्तर होते हैं, एक तो होता है स्तंभ, एक होता है स्तंभ और एक होता है हमारे पास में मूल। स्तंभ में क्या करेंगे, जो स्तंभ होगा, जो हमारे पास में स्तंभ होगा उसकी छोटी छोटी कटिंग कर लेंगे और कटिंग करके उसको हम क्या कर देंगे, ज़मीन के अंदर जैसे बीज को बोते हैं वैसे उसको भी बो देंगे। इसका एग्जाम्पल हमारे पास में आता है गन्ना। गन्ना क्या है, इस प्रकार का स्तंभ है जो आपने देखा होगा गन्ना बीच में इंटरनोड होता है, नोड और इंटरनोड होता है। यहाँ से पर्व संध्या निकल जाएगी और उसको शान यानी कि एक क्षैतिज लेटा देंगे। लेटाने के बाद में उसमें से क्या हो जाएगा, और एक वो नए प्लांट का क्या हो जाएगा, ग्रो होने लगेगा। इसी प्रकार मूल है, है ना, मूल से भी कई बार क्या करते हैं अपन प्लांट को, नए प्लांट को जन्म देने का काम करते हैं। जैसे आपका नींबू है, है ना, नींबू जो है वो मूल को कट कर देते हैं, उसकी जो नींबू की जो मूल है उसको कट करके वापस नई जगह पे क्या करते हैं, रोपण कर देते हैं। इस प्रकार से कटिंग। तो कटिंग में समझ, जो प्राकृतिक विधि है उसमें समझ में आना चाहिए, कटिंग वाला टॉपिक अपन ने कंप्लीट कर लिया। दूसरा टॉपिक हमारे पास में आता है दाब विधि। ये सबसे लोकप्रिय विधि है और सर्वाधिक इसका उपयोग किया जाता है। दाब विधि में क्या करते हैं कि किसी पादप के किसी भाग को, किसी, किसी भाग को, है ना, पादप के किसी भाग को, जो भी कोई भाग है उस भाग को लेंगे और उसके ऊपर उसकी जो छाल है, ऊपर वाली जो छाल है उसको क्या कर देंगे, रिमूव कर देंगे, हटा देंगे। पादप की जो छाल है उसको क्या कर देंगे, हटा देंगे। पादप की छाल, जैसे मान लो ये छाल, ये प्लांट है तो इसकी ये बाहर वाली छाल है उसको यहाँ यहाँ से हटा देंगे तो ये छाल हट जाएगी, ये हट गई छाल, है ना। वैसे उसको कट करने के लिए जैसे ये मार्कर है तो उसको चाकू की सहायता से अपन ऐसा गोल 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 घुमाएंगे, नीचे भी गोल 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 घुमाएंगे और वो बीच वाला जो भाग होगा उसको अपन क्या कर देंगे, हटा देंगे। इस तरह से हटाने के बाद में बीच वाला भाग आंतरिक जो परत है वो निकल आएगी, है ना। थोड़े दिन में फिर यहाँ पर क्या कर देंगे अपन, किसी न किसी भी जैसे रुई है या हमारे पास में मांस होता है उसको लगा करके एक कपड़ा लपेट देंगे और ऐसी व्यवस्था करेंगे कि उसके ऊपर क्या हो जाए, उसके ऊपर क्या हो जाए, पानी की बराबर अवस्था जो है उसकी वो पूरी होती रहे, यानी कि उसको पानी मिलता रहे। थोड़े दिनों में वहाँ से क्या हो जाएगा, मूल निकलना प्रारंभ हो जाएगी, मूल निकलना क्या हो जाएगी, प्रारंभ हो जाएगी। और जहाँ से मूल निकली उसके नीचे वाले भाग से उसको कट करके अलग कर लेंगे। बात समझ में आगे हो गया आपको। इसे कहते हैं दाब विधि। इस विधि को क्या कहते हैं, दाब विधि। अच्छा, दाब विधि जो होती है वो भी दो प्रकार की होती है। दाब विधि कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की होती है। एक तो होती है हमारे पास में टीला विधि। दाब विधि में कौन सी होती है, टीला विधि। ये भी एक प्रकार की दाब विधि है। और एक हमारे पास में आती है वायुदाब विधि। वायुदाब विधि, दो प्रकार की विधियों का मैं जिक्र कर रहा हूँ यहाँ पर, एक तो टीला विधि और एक होता है हमारे पास में वायुदाब विधि। टीला विधि में क्या करेंगे, जो भी प्लांट है, जैसे मान लो ये प्लांट है, इसके अंदर से कोई ब्रांच निकली, इस ब्रांच को अपन क्या कर देंगे कि भूमि के अंदर से, ये जैसे ये टीला है, कोई मिट्टी का ढेर है, उसमें से होकर गुजारेंगे। अब क्या हो गया, आपको देख रहा होगा ये जो है ना, देखिए आप थोड़ा सा कलर अपन यूज़ करें तो आप देखिए ये प्लांट है, ये अंदर से होके गया। अब जब ये अंदर से होके जाएगा तो इससे क्या हो जाएगा, इससे क्लियर होगा कि थोड़े दिनों के बाद में ये आपने इसमें खांच तो बनाई दी थी, तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, मूल निकलने लगेगी, अपस्थानिक जड़ें निकलने लगेगी और इसको थोड़े दिनों के बाद में यहाँ से काट देंगे और ये प्लांट जो हो जाएगा पूरा अलग हो जाएगा। बात समझ में आ गई, कौन सी विधि है ये, टीला विधि। अब आती है वायुदाब विधि। वायुदाब विधि के अंदर आपको पता, नाम से पता पड़ रहा है वायुदाब विधि। इस विधि में क्या करेंगे, जो भी वायवीय भाग है, जो भी क्या है वायवीय भाग है, उस वायवीय भाग की छाल को निकाल देंगे और उसके ऊपर या तो रुई है या ऐसा कोई सॉफ्ट कपड़ा होता है जो है, या मॉस है, मॉस जो जैसे अपन घास कहते हैं ना, उस तरह का जो मॉस है उसको लगा करके उसके ऊपर क्या कर देंगे, ऐसा पात्र रख देंगे जिसमें से थोड़ा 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 पानी की बूंद उसके ऊपर गिरती रहे और ऐसी परिस्थिति में क्या हो जाएगा, वहाँ पर अपस्थानिक मूल्य निकल जाएंगी और नया प्लांट जन्म लेगा। फॉर एग्जाम्पल देखिए, है ना, किसकी बात कर रहा हूँ मैं, वायुदाब विधि की। ये कोई प्लांट है, यहाँ पर क्या निकला है, ये उसकी कोई ब्रांच है, हमने इस ब्रांच को यहाँ से यहाँ तक छील दिया, छीला, इधर भी छीला, ये लो ये भाग हटा दिया। अब यहाँ पर हमने क्या कर दिया, यहाँ पर हमने क्या कर दिया, ये हमने लपेट दिया, रुई लपेट दी पूरी की पूरी, जो भी कॉटन हो गया अपने पास में। अब इसके बाद में ऊपर वाली ब्रांच पर आपने यहाँ तो पानी की बोतल लगा दी, है ना, जिससे पानी बूंद बूंद करके इस पर गिरता रहेगा। हो सकता है मटकी लगा दें या जैसी भी व्यवस्था हो वैसा करेंगे। तो ऐसी परिस्थिति में क्या हो जाएगा, यहाँ पर अपस्थानिक मूल्य निकलने लगेगी और वो अपस्थानिक मूल्य क्या करेगी, फिर अपन इसको यहाँ से काट करके अलग कर लेंगे। हमने क्या पढ़ा, हमने सबसे पहले कटिंग को देखा, स्तंभ और मूल दो प्रकार का होता है। स्तंभ का हमने गन्ना उदाहरण लिया था, बहुत ही मोस्ट उदाहरण है ये। दूसरा हमारे पास में कौन सा आया, मूल था, मूल के अंदर हमने नींबू का उदाहरण लिया था। तीसरी दूसरी विधि हमने पढ़ी थी दाब विधि। दाब विधि में दो प्रकार की होती है, एक तो टीला विधि, एक वायवीय विधि है। टीला विधि के अंदर क्या होता है, जो प्लांट है उसकी एक ब्रांच को किसी टीले में से या मिट्टी में से होकर गुजारते हैं। और वायुदाब विधि में क्या करते हैं, किसी जो ब्रांच है उसके ऊपर क्या करते हैं, कॉटन को लगा करके ऊपर से ड्रॉप पानी की कुछ बूंदें गिराते हमेशा रहेंगे, जिससे उसमें से अपस्थानिक जड़ें निकल बाहर आएंगी और उस प्लांट को अलग कर देंगे। अब कौन सी विधि आएगी हमारे पास में, तो अब आएगी हमारे पास में रोपण विधि। अब कौन सी विधि आएगी हमारे पास में, रोपण विधि। अच्छा, रोपण विधि पर जाएं उससे पहले हम दाब विधि जो हमने पढ़ा है, दाब विधि जो पढ़ा है, दाब विधि के अंदर हमने एक वायुदाब विधि भी पढ़ी है ना। इसी को हम कई बार गट्टी विधि भी कहते हैं ना, गट्टी विधि भी कहते हैं, क्योंकि इसमें बांधा जो जाता है वो इसी तरह से लेप करके उसके ऊपर बांधा जाता है। तो ये आपको क्लियर होना चाहिए। अब हम पढ़ेंगे रोपण विधि। हमारे पास में कौन सी विधि आएगी अगली? रोपण विधि। रोपण विधि नाम से क्लियर है कि किसी चीज़ को रोपना, यानी कि किसी न किसी के दूसरे प्लांट के ऊपर नए प्लांट को लगाना। यहाँ पर दो टर्म आएगी, उसको पहले लेते हैं, दो चीज़ें आएंगी उनको पहले क्लियर कर लेते हैं। देखिए रोपण विधि में क्या होगा, कोई ना कोई एक तो पुराना प्लांट होगा, है ना। अब इस पुराने प्लांट पर हमको एक नया प्लांट लाके जोड़ना होगा जिसके गुण अच्छे हों, जिसके गुण क्या हों, अच्छे हों, उसको हमें तो हमें जो देखना है उसके अंदर रोपण विधि में हम क्या आएगा, एक विधि आई हमारे पास में रोपण विधि। इस विधि में क्या होता है, कोई भी प्लांट होता है इसमें दो टर्म यहाँ पर बहुत ही मजबूत आती है। एक तो आती है कलम। कलम का मतलब वो होता है वह प्लांट जिसकी शाखा जो हम ले रहे हैं वो होती है जो बहुत ही अच्छे गुण वाले होते हैं। उसके गुण क्या होते हैं, वो लोग अच्छे होते हैं, जिसके अच्छे गुण होते हैं उसको अपन क्या बोलते हैं, कलम बोलते हैं। और जो उसी वातावरण में रहता है, है ना, स्कंद, एक होता है स्कंद, है ना। स्कंद क्या होता है, वो वातावरण में अनुकूलित होता है। कैसा होता है, वातावरण में अनुकूलित होता है। जो वातावरण में अनुकूलित होता है वो यानी कि हम यूँ कह सकते हैं कि अपनी साधारण भाषा में देसी प्लांट होता है वहाँ का, है ना, वो उसी वातावरण में रचा बसा होता है, वो प्लांट क्या कहलाएगा, स्कंद कहलाएगा। और बाहर का प्लांट जो गुण हम चाहते हैं उस प्लांट में उसको हम ऊपर से लाके डालेंगे, उसे क्या बोलेंगे, कलम, है ना। यानी कि उसमें गुण क्या होंगे, उसके अच्छे गुण होंगे, वो कलम कहलाएगा। तो इसको रोपण को हम कितने भागों में बांटते हैं, रोपण को हम सबसे पहली बात, हमारी पहली विधि आती है, इसे बोलते हैं हिप विधि। यानी कौन सी विधि है, हिप विधि। इसी को हमारे पास में आती है जिम्बी विधि या जिबी विधि भी कहते हैं। इस विधि में क्या किया जाता है कि समव्यासी, है ना, समव्यासी यानी कि समान व्यास की कलम ली जाती है। जो कलम होती है वो समान व्यास की होगी, उसको लेते हैं, और समान व्यास का ही स्कंद लेते हैं। यानी कि जो अच्छी कलम है या जो अच्छे नस्ल की है उसको, और समान व्यास का ही क्या लेते हैं, दोनों एक ही जाति के होने चाहिए। अगर मान लो दोनों गुलाब है, दोनों गुलाब की गुलाबी होने चाहिए, ऐसा नहीं कि तुम गुलाब के ऊपर नीम डाल रहे हो, है ना। तो ये क्या हो गया, समव्यासी होना चाहिए। और कैसी होनी चाहिए, दोनों व्यास दोनों का समान होना, उसे क्या बोलेंगे समव्यासी। और कलम, कलम और स्कंद दोनों की दोनों, कलम और स्कंद दोनों जो हैं, ये दोनों क्या होंगे, उनमें ऐसे जिग जैग या एन शेप में ऐसी खांच बना दी जाएगी। एन शेप में क्या बना दी जाएगी, खांच बना दी जाएगी, और उसको साथ में उससे जोड़ दिया जाएगा। इसे बोलते हैं हिप विधि। इसे क्या बोलते हैं, हिप विधि। इसे क्या बोलेंगे अपन, हिप विधि। तो हिप विधि आपको क्लियर कट समझ में आ गई होगी, मैं ये मा-, मैं ये मानता हूँ। हिप विधि के बाद में हमारे पास में जो सेकंड विधि आती है, दूसरी विधि आती है, इसका नाम है फच्चर विधि, फच्चर विधि। देखो इसमें भी क्या होंगे, समव्यासी होंगे प्लांट दोनों, यानी कि कलम, कलम और स्कंद दोनों के दोनों क्या होंगे, समव्यासी होंगे। दोनों का व्यास क्या होगा, बिल्कुल समान होगा, एक जैसा होगा, समव्यासी होगा। लेकिन इसमें खांच जो लगाई जाती है वो इस तरह की होगी, यानी कि कलम जो होगी, कलम जो होगी वो वी आकार की होगी और ये भी वी आकार की होगी। इस तरह से स्कंद और कलम के बीच में क्या करते हैं, वी आकार की खांच बनाई जाती है। और ये कौन सी विधि है, फच्चर विधि के नाम से जानता है। एक हम और आता है हमारे पास में मुकुट, है ना, एक और क्या आता है, मुकुट। मुकुट में मुकुट विधि, मुकुट विधि में क्या करते हैं, ये समव्यासी नहीं होगा, व्यास समान नहीं होगा। इसका स्कंद जो होता है वो तो होता है चौड़ा, जैसे बहुत बड़ा तना है वो तो चौड़ा चौड़ा होता है, उसमें ड्रिल करके छोटे छोटे प्लांट को क्या कर दिया, रोपण कर दिया जाता है। तो देखो राजा का जो मुकुट होता है, है ना, बाहरी जो विदेशी कंट्रियां हैं उनमें राजा का जो मुकुट होता है वो कुछ इस तरह से रिंग वाला होता है, आप लोगों ने देखा होगा कभी। तो इसी की ऐसी आकृति ये मिल रही है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, मुकुट। यानी स्कंद कितना है, स्कंद कितना एक है और प्लांट कितने लग रहे हैं, इस पर और भी ज़्यादा कलम लगा दी जाती है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, मुकुट विधि के नाम से जानते हैं। तो तीन विधियां आपने पढ़ ली, पहली हिप विधि है, दूसरी फिचर विधि और तीसरी है मुकुट विधि। चौथी विधि और आती है जिसको हम बोलते हैं कलिका विधि। कौन सी विधि है, कलिका विधि। इस विधि में भी बिल्कुल जैसे फिचर विधि के अंदर वी बनाते हैं, है ना, इस विधि के अंदर लगभग एन बनाते हैं, तो इस विधि के अंदर क्या बनाते हैं, टी बनाते हैं। क्या बनाते हैं, टी। कैसे बनाते हैं, ये मान लो प्लांट है तो इस प्लांट को इस तरह से बना दिया जाता है, ये दूसरे प्लांट को इस तरह से बना देते हैं, तो दोनों प्लांट के बीच में टी बन जाता है, इसलिए इसको बोलते हैं कलिका, है ना, विधि। तो हमारे पास में जो अलैंगिक जनन था, अलैंगिक जनन के अंदर हमें पढ़ना था, तो अलैंगिक जनन दो प्रकार का था, एक तो प्राकृतिक और एक कृत्रिम। कृत्रिम के अंदर हमने विधियां पढ़ी, विधियों के अंदर पहला हमने पास में सबसे पहली विधि थी, दूसरे बाद हमारे पास में दाब विधि आई, तीसरी हमारे पास में कौन सी रोपण आई, रोपण की हमने चार विधियां पढ़ ली यहाँ पर। इस प्रकार से अलैंगिक जनन यहीं पे फिनिश हो जाता है। अगले जो क्लास होगी उस क्लास के अंदर हम पढ़ेंगे लैंगिक जनन। लैंगिक जनन प्लांटों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, अति महत्वपूर्ण है, और आप लोगों के लिए भी अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि एग्जाम में इसमें से प्रश्न पूछे जाते हैं। तैयार रहिए। जय हिंद, जय भारत।